टिक टॉक भारत में एक बार फिर धमाकेदार एंट्री करने की तैयारी कर रहा है। में मुंबई बेस्ट रियल एस्टेट ग्रूप हीरा नंदानी के साथ साज़ेदारी को लेकर शुरुवाती दौर की बातचीत कर रही है। टिक टॉक को वापस लेकर आ सकती है। दिल्चस बात है कि भारत में बैन होने के ठीक दो साल बाद ही टिक टॉक की वापसे की खबर सामने आई है। भारत में जून 2020 में सरकार ने टिक टॉक समेथ 69 चीनी एपस पर बैन लगा दिया था। उस समय कहा गया था कि ये चीनी एपस भारती यूजर्स का डेटा जमा करके उसका गलत इस्तमाल कर रहे थे। इसके बाद एक और लोग प्रिये गेमिंग एप पपजी मोबाइल को भी बैन किया गया था। लेकिन पिशले साल पपजी मोबाइल गेम के रिप्लेस्मेंट के तौर पर क्राफटर ने बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया यानी BGMI को भारत में लाउंच कर दिया। कुछ इसी तरस पर आप बाइट डांस भी एक बार फिर से भारत में टिक टॉक के रिलाउंचिंग की प्लानिंग में जुट गया है। चीन बेस्ट शॉर्ट वीडियो एब टिक टॉक को भले ही भारत में बैंड कर दिया गया था लेकिन दुनिया भर में इसकी लोकी प्रेता रुकने का नाम नहीं ले रही है। टिक टॉक 2022 में सबसे ज्यादा डाउनलूड किया जाने वाला एप बन गया है। वहीं कमाई के मामले में भी ये एप नमबर वन की पोजिशन पर बना हुआ है।